तो Hello Friends, मैं हूँ पार्त हूँ अब लोग देख़रों Indian Robotics आज का यह जो वीडियो में बना रहा हूँ हूँ इसमें मैं आप लोग को एक Water Cooler बना के दिखा हूँ हूँ यह जो Water Cooler में बना रहा हूँ इसके लिए मैं यूज करने वाला हूँ यह क्या है यह है copper का glass आप लोग को मालूम है कि copper बहुत ही अच्छा conductor होता है temperature का ठीक है या फिर आप लोग बोल सकते temperature का नहीं heat का बहुत ही अच्छा conductor होता है copper ठीक है तो इसलिए मैं copper का glass यूज़ कर रहा हूं और इसके साथ साथ एक फेल टायर IC यूज़ करूंगा जो की है TEC 112715 आप लोग तो उससे डिलेटेड मेरे चनल में बहुत सारा वीडियो अल्रेडी देख चुके हो तो आप लोग को मालूम है वह वाला IC कैसा है ठीक है तो अभी मैं IC को यूज़ करूंगा और इस copper glass को यूज़ करूंगा और इस copper glass के अंदर का जो पानी होगा या फिर कोई coldings होगा तो उसको मैं ठंडा करूंगा उस filter IC के मदद से ठीक है और इसमें मैं liquid cooling system को यूज़ करूंगा as well as मैं जो source के लिए यूज़ करने जा रहा हूं SMPS बो होगा 12V 5A का ठीक है 12V 5A का जो SMPS है वैसे तो यह जो IC में यूज़ कर रहा हूं यानि TEC 112715 इसमें मैं 12V 15A तक SMPS को यूज़ कर सकता हूं लेकिन मैं 12V 5A का SMPS क्यों यूज़ करूंग क्योंकि मेरे पास वह ही है तो इसलिए मैं आभी 12V 5A यूज़ करूंगा और मैं जब तक देखा हूं मतलब जिना दूर देखा हूं कि 12V 5A का SMPS यूज़ करते हैं TEC 112715 IC के साथ तो एराउंड 3.5 मिनिट के अंदर ही उसमें माइनस 3 डिग्री सेंटिगेर तक टेंपरेचर गिर जाता है उसका कूलर स इसलिए बना लेते हैं अ वाटर कुलर और आप लोगो देखाते हैं और अगर तो आप लोगो एच्छा लगे तो इस वीडिओ को एक लाइक देदेना और ऐसी और वीडियो देखना हynnा है तो चैनल को सब्स्क्राइब करके बैल आइकन पर हीट मेरे दिमाग में बहुत सार मैं वीडियो बनाने वाला हूँ ऐसे ही पेल्टेर के उपर तो आप लेवकर अगर देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ठीक है तो फिर चलिए ये वीडियो को चालू करते हैं प्राइब करते हैं प्राइब करते हैं झालू करते हैं झाल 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 झाल